सो हेलो एवरीवन, तो लास्ट लेक्चर में हम लोग अपना इंडियन पॉलिटी वाला पोर्शन कंप्लीट कर चुके हैं। तो आज हम लोग Indian Economy स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो Indian Economy का आज पहला लेक्चर रहेगा, तो शुरू करते हैं। देखिए, Indian Economy बेसिकली डील किससे करता है? इंडिया की इकोनॉमी यानी इंडिया में पैसे से। अब हमें क्या-क्या पढ़ना है? अब हमें किसी का इंडिविजुअल पैसा तो नहीं पढ़ना है, हमें नेशन से रिलेटेड बातें करनी है। <coughs> सॉरी, कि हमारे कंट्री में जीडीपी कितना है, जीएनपी कितना है, ये क्या होते हैं, जीडीपी क्या होता है, जीएनपी क्या होता है, इन सब की बेसिक बेसिक बातें करेंगे। और इकोनॉमी में बहुत ज़्यादा स्ट्रेस नहीं लेना है क्योंकि इकोनॉमी का पोर्शन कम ही रहता है। हाँ, बट अगर आप बैंक वगैरह की तैयारी करें तो उसमें इकोनॉमी का पोर्शन अच्छा रहता है, बट बाकी एसआई वगैरह की या एडीओ वगैरह की आप जनरल बात करें तो इकोनॉमी का पोर्शन बहुत ही लिमिटेड रहता है। तो बहुत ज़्यादा इसमें डिटेल में नहीं जाना है, ऊपरी ऊपरी चीज़ें पूछ लेगा। जैसे जीडीपी में भी जनरली वो पूछ लेगा जीडीपी की फुल फॉर्म, ज़्यादा कुछ नहीं पूछेगा। बट फिर भी एक हम बेसिक आपके कंसेप्ट को क्लियर करते ही चलेंगे इकोनॉमी से रिलेटेड। तो जैसे पहली अगर हम बात करें nature of the Indian economy, हमारी इकोनॉमी कहलाती कैसी है। जैसे आपने एक वर्ड सुना होगा कैपिटलिस्ट, सोशलिस्ट, ये <coughs> ये इकोनॉमी के टाइप होते हैं। कैपिटलिस्ट का मतलब होता है कि अगर आपकी कंट्री में जो बिजनेस है टोटली कौन चला रहा है, प्राइवेट प्लेयर्स चला रहे हैं। प्राइवेट प्लेयर्स अगर आपके कंट्री में बिजनेस चला रहे हैं तो वो कैपिटलिस्ट हैं। सोशलिस्ट कौन होंगे? सोशलिस्ट वो, वो कंट्रीज होंगी जहाँ पर बिजनेस गवर्नमेंट चलाए, यानी जो भी कंपनी है, जो भी फैक्ट्री है, वो कौन ओन कर रही है, गवर्नमेंट ओन कर रही है, तो ये होती है सोशलिस्ट। कैपिटलिस्ट का सबसे बेस्ट एग्जाम्पल इस टाइम यूएसए है, जहाँ पे सारी कंपनीज प्राइवेट हैं ऑलमोस्ट। और सोशलिस्ट वो पहले तो इसका <coughs> सॉरी एग्जाम्पल था यूएसएसआर, बट आज के टाइम में अगर हम बात करें तो इसका एग्जाम्पल है रशिया, ठीक है। यूएसएसआर तो अब टूट गया, तो उसका एक पार्ट है रशिया, वो भी आज भी सोशलिज्म को फॉलो करता है। पहला डाउट तो ये नहीं आना चाहिए आपके दिमाग में कि हंड्रेड परसेंट प्राइवेट होता है, हंड्रेड परसेंट कहीं भी कुछ भी नहीं होता है, ठीक है। कैपिटलिस्ट कहने का मतलब है यूएसए में ज़्यादातर बिजनेस प्राइवेट है, और सोशलिस्ट कहने का मतलब है रशिया में ज़्यादातर बिजनेस गवर्नमेंट के हैं, और गवर्नमेंट प्राइवेट बिजनेस को कम प्रमोट करती है सोशलिस्ट कंट्री में। अब इंडिया की बात करें तो इंडिया में देखिए, जब हमें आज़ादी मिली थी 1947 में, तो हमारे पास जो प्राइवेट प्लेयर्स थे, यानी जो बिजनेसमैन थे, वो बहुत कम थे, टाटा से बिरला से बहुत लिमिटेड थे, तो ज़्यादा कोई पैसे वाला था ही नहीं, तो पॉसिबल ही नहीं था कि इंडिया में कोई प्राइवेट प्लेयर इंडस्ट्री लगाए। तो गवर्नमेंट ने क्या करा, गवर्नमेंट ने सेल्फ फंड करके, यानी खुद के अपने फंड से प्र-, अ, सरकारी कंपनीज खड़ी की, जिन्हें हम पीएसयूज कहते हैं, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग।
तो ये पीएसयू सेंट्रल गवर्नमेंट लगवाती है और मेन पर्पज़ यही रहता है कि इंडिया में जो बिजनेस हो उसे प्रमोशन मिले। बट 1990s आते आते हमें इस बात का रियलाइजेशन हो जाता है कि सरकारी कंपनीज बहुत अच्छा एफिशिएंट बिजनेस रन नहीं कर सकती, इसके लिए प्राइवेट प्लेयर्स को लाना ही पड़ेगा क्योंकि गवर्नमेंट कंपनीज में करप्शन बहुत ज़्यादा होता है। तो 1990s में जब हमने रिफॉर्म्स करे तो हमने प्राइवेट कंट्री कंपनीज को भी ऐड किया, प्राइवेट कंपनीज को भी जोड़ते गए। तो अगर अभी हम बात करें अपनी कंट्री में तो हमारी कंट्री में प्राइवेट कंपनीज भी हैं और गवर्नमेंट कंपनीज भी हैं, यानी कैपिटलिज्म भी चल रहा है और सोशलिज्म भी चल रहा है। तो कैपिटलिज्म और सोशलिज्म दोनों चल रहा है, तो ये क्या बन गई हमारी इकोनॉमी, ये बन गई मिक्स्ड इकोनॉमी। यानी कि हमारी कंट्री में कैपिटलिज्म भी है और सोशलिज्म भी है, इन दोनों का मिक्सचर क्या कह देंगे, मिक्स्ड इकोनॉमी। और दूसरा हम अपनी इकोनॉमी को कहते हैं एग्रेरियन इकोनॉमी, यानी कि ये डिपेंड कर रहा है कि आपकी इकोनॉमी में मेन पोर्शन किस चीज़ का है, मेन आपकी इकोनॉमी कहाँ से बूस्ट होती है। जैसे चाइना की अगर बात करें, चाइना के इकोनॉमी पूरी उनकी एक्सपोर्ट पे बेस्ड है, किसी की इकोनॉमी पेट्रोल पे बेस्ड है, किसी की इकोनॉमी सिर्फ डिफेंस पे बेस्ड है। जैसे रशिया की मेजर इकोनॉमी डिफेंस वेपन पे बेस्ड है, सऊदी अरेबिया की मेजर इकोनॉमी पेट्रोल पे बेस्ड है। इसी तरह से हमारी इकोनॉमी का मेजर पोर्शन क्या है, तो दो तरीके से देखेंगे। अगर इकोनॉमी में कंट्रीब्यूशन की देखें, पैसे का कितना कंट्रीब्यूशन हो रहा है, तो वो तो हमारा सर्विस सेक्टर है, अभी हम सर्विस सेक्टर की आगे बात करेंगे। बट अगर हम बात करें हमारी इकोनॉमी में मेजॉरिटी पॉपुलेशन कहाँ इन्वॉल्व है, तो मेजॉरिटी पॉपुलेशन हमारी इकोनॉमी में इन्वॉल्व है एग्रीकल्चर में। मेजॉरिटी पॉपुलेशन यानी 58% परसेंट of the Indian population किस में इन्वॉल्व है, एग्रीकल्चर में। इसीलिए हम अपनी इकोनॉमी को क्या कहना पसंद करते हैं, एग्रेरियन इकोनॉमी। <clears throat> तो मिक्स नेचर ऑफ इकोनॉमी में क्या क्या हो जाएगा, एक तो हो गया मिक्स इकोनॉमी और दूसरा हो जाएगा आपका एग्रेरियन इकोनॉमी। देखिए इसके नोट्स आपको बनाते चलने हैं, जैसे आपको ये लिख लेना है, आपको लिखना है मिक्स इकोनॉमी, ये नहीं कि जो पीपीटी में लिखा उसको एग्जैक्ट कॉपी कर ले, आप, आप लिख देंगे mix economy capitalism plus socialism, या फिर लिख देंगे प्राइवेट प्लस पब्लिक, पब्लिक मतलब गवर्नमेंट कंपनी, ठीक है। तो इस तरह से शॉर्ट शॉर्ट नोट्स आपको बनाते चलने हैं, ये नहीं एग्जैक्टली जो यहाँ लिखा वही आप कवर करते चलें। एग्रेरियन में लिख देंगे एग्रीकल्चर बेस्ड, 58% पॉपुलेशन कहाँ से, इंडिया की एग्रीकल्चर में ही इन्वॉल्व है, तो ये कहलाएगा एग्रेरियन इकोनॉमी। ये कुछ फीचर्स है हमारी इकोनॉमी के कि नेशनल और पर कैपिटा इनकम की ग्रोथ स्लो है, ये हम बात करेंगे नेशनल इनकम क्या है। कैपिटल डेफिशिएंसी यानी कैपिटल मतलब हमारी कंट्रीज़ में, हमारी कंट्री में इन्वेस्टमेंट की कमी है। कैपिटल मतलब जो स्टार्टिंग अमाउंट चाहिए होता है किसी बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए, तो वो कैपिटल की बहुत ज़्यादा कमी है। तो इसीलिए हम कह सकते हैं low rate of investment, low production, poor quality of human capital. Human capital क्या होता है? ह्यूमन कैपिटल का मतलब होता है जो ह्यूमन अपनी तरफ से इन्वेस्टमेंट करता है। ह्यूमन अपनी तरफ से क्या इन्वेस्टमेंट करेगा? स्किल्स का इन्वेस्टमेंट करेगा। जैसे कोई इंजीनियर है तो इंजीनियर को आता है कि बिल्डिंग कैसे बनानी है या ये मशीन कैसे चलानी है, तो वो किस में काउंट हो जाएगा? वो काउंट हो जाएगा ह्यूमन कैपिटल में। अगर ह्यूमन कैपिटल की बात करें तो इसमें सबसे बेस्ट काम किया है जापान ने। जापान के पास कोई रिसोर्सेज नहीं है, ना उनके पास पेट्रोल है, ना उनके पास एग्रीकल्चर है, बट उन्होंने अपने लोगों को स्किल दिया, उन लोगों को पढ़ाया लिखाया, एक स्किलफुल पर्सन बनाया ताकि वो नई नई टेक्नोलॉजी में इन्वेंशन कर सके, इनोवेशन कर सके। तो उन्होंने अपना ह्यूमन कैपिटल बढ़ाया। तो इंडिया में अगर हम बात करें तो ह्यूमन कैपिटल का भी क्वालिटी बहुत पुअर है और हम लोग एग्रीकल्चर पे ओवर डिपेंडेंट है। यानी अगर आप हमारी इकोनॉमी की बात करेंगे तो जहाँ एक खेत में, एक विलेज में या फिर एक फार्म में, एक खेत में दस लोगों की ज़रूरत है तो उसमें थर्टी लोग काम कर रहे होंगे, इस ये तक हालत है। तो ओवर डिपेंडेंस है एग्रीकल्चर पे। अब ये थर्टी लोग क्यों काम कर रहे हैं कि टेन का तो काम है, ट्वेंटी एक्स्ट्रा है। अब ये ट्वेंटी के पास और कोई काम तो नहीं है, अगर कहीं फैक्ट्री होती या और कोई इन्हें जॉब मिलती तो ये वहाँ जाके जॉब करते, बट अब इनके पास और कोई काम नहीं है तो ये क्या करेंगे, खेत में ही आके काम करेंगे अपनी बेरोज़गारी छुपाने के लिए। इंडिया में अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है इनकम का और वेल्थ का। यानी कि अगर हम बात करें इंडिया की हंड्रेड परसेंट वेल्थ की, तो इस हंड्रेड परसेंट का जो one ninety nine percent wealth है वो सिर्फ इंडिया की वन परसेंट पॉपुलेशन होल्ड करती है। यानी हमारी कंट्री में अगर सौ रुपये हैं तो सौ में से नाइन्टी नाइन रुपीज़ सिर्फ कंट्री की वन परसेंट पॉपुलेशन होल्ड कर रही है और एक रुपया बाकी की 99 परसेंट पॉपुलेशन होल्ड कर रही है। तो इस लेवल तक इन अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है। यानी अगर कोई अमीर है तो बहुत अमीर है और कोई गरीब है तो बहुत गरीब है। कंट्री में पॉवर्टी की बहुत दिक्कत है, क्रोनिक इन्फ्लेशन और क्रोनिक अनएम्प्लॉयमेंट। क्रोनिक मतलब जो बहुत टाइम से चलता आ रहा हो, महँगाई है और बेरोज़गारी है और गरीबी बहुत है, और ये सब पैंडेमिक आने के बाद और ज़्यादा बढ़ गए हैं, इनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन और ज़्यादा बढ़ गया है। अब नेक्स्ट बात करेंगे Indian Economy के ब्रॉड सेक्टर्स। तो ये Indian Economy नहीं, कहीं की भी आप इकोनॉमी देंगे तो ती, उनकी इकोनॉमी तीन ब्रॉड सेक्टर्स में डिवाइड होती है। एक होता है प्राइमरी, एक होता है सेकेंडरी, एक होता है टर्शरी। ये सारा बना है आपका कह सकते हैं एक सीक्वेंस में। जैसे मैं हमेशा बात करता हूँ कि मान लीजिए आपको एक टोमेटो केचप की फैक्ट्री लगानी है, ठीक है, ये केचप की फैक्ट्री है, तो इसमें क्या-क्या प्रोसेस इन्वॉल्व होगा। तो सबसे पहले आप टोमेटो उगाएँगे, ठीक है, टोमेटो उगाएँगे, एग्रीकल्चर करेंगे, ठीक है, एग्रीकल्चर सेक्टर से आप क्या करेंगे, टोमेटो उगाएँगे और कहाँ लेके आएँगे, मशीन में, और वो टोमेटो मशीन में जाएँगे और वहाँ से प्रोसेस होने के बाद आपको मिलेगा केचप, और वो केचप कहाँ जाएगा, मार्केट में। तो पहले तो आप टोमेटो उगाएँगे, एग्रीकल्चर करेंगे, टोमेटो तैयार करेंगे, तैयार करने के बाद उसकी मशीनिंग करेंगे, मशीनिंग करने के बाद जब वो केचप बन के तैयार हो जाएगा, तैयार होने के बाद आप उसे मार्केट में बेचेंगे, अलग-अलग स्कीम्स लाएँगे, अलग-अलग एडवर्टीजमेंट करेंगे, तो आप उसको पूरा बिजनेस में बेचेंगे, तो वो कहलाएगा बिजनेस। आप क्या कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं कि आपको अलग-अलग मार्केटिंग स्ट्रेटेजी पता होगी कि केचप को कैसे बेचना है, तो वो पार्ट किस में आ जाएगा, बिजनेस में आ जाएगा। तो तीन प्रोसेस से होके केचप हमारा बन रहा है, यानी कि फैक्ट्री से लेकर कस्टमर तक पहुँचने में ये केचप तीन प्रोसेस से गुजरा है। <clears throat> पहली ये एग्रीकल्चर, दूसरी ये मशीनिंग, तीसरी ये मार्केटिंग। तो ये जो पहला वाला पोर्शन है इसी को हम कहते हैं प्राइमरी सेक्टर, दूसरे वाले को कहते हैं सेकेंडरी और तीसरे वाले को कहते हैं टर्शरी। यानी जो भी एग्रीकल्चर वाला पोर्शन होता है जहाँ पर आप रॉ मटेरियल उगाते हैं वो किसमें आ जाएगा, प्राइमरी सेक्टर में। सेकेंडरी क्या होता है, उस रॉ मटेरियल से आप कुछ बनाते हैं वो सेकेंडरी में आ जाएगा। फिर हम जो कुछ बेचते हैं वो किसमें आ जाएगा, टर्शरी में। तो प्राइमरी में क्या-क्या चीज़ें आ जाती हैं, एग्रीकल्चर है, फॉरेस्ट्री है, फिशिंग है, माइनिंग है। सेकेंडरी में क्या-क्या आ जाएगा, manufacturing, electricity, gas, water supply, construction, ये सब किसमें आ गए, सेकेंडरी में। टर्शरी में क्या आएगा, टर्शरी को हम सर्विस सेक्टर भी कहते हैं। तो जितना भी बिजनेस है, ट्रांसपोर्ट है, टेलीकम्युनिकेशन है, बैंकिंग, इंश्योरेंस, यानी सर्विसेज वाला सेक्टर भी और बिजनेस वाला सेक्टर भी, ये सब किसमें आ जाएगा, टर्शरी सेक्टर में। <clears throat> हमारी इकोनॉमी में सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन टर्शरी सेक्टर का रहता है, क्योंकि यहाँ लोग बहुत ज़्यादा कमाई करते हैं। जो टर्शरी सेक्टर में इन्वॉल्व होते हैं उनकी इनकम कंपैरेटिवली ज़्यादा अच्छी होती है प्राइमरी सेक्टर वालों से। तो ये बात हमेशा याद रखेंगे। अब देखिए, जब बात आती है इकोनॉमी को मेज़र करने की, तो इकोनॉमी को मेज़र करने का भी कोई तरीका होना चाहिए। अब जैसे हम कंपेयर करें यूएसए से हमारी इकोनॉमी, तो कोई ना कोई तो ऐसी चीज़ होगी ना जो एक आइडिया देती होगी कि हाँ इकोनॉमी कहाँ की अच्छी है। हम सिर्फ अच्छा या बुरा कह के तो नहीं चला सकते कि हाँ economy of USA is greater than economy of India. तो हमें एक नंबर पता होना चाहिए ना, न्यूमेरिकल वैल्यू पता होना चाहिए कि यूएसए की इकोनॉमी कितनी बिगर है इंडिया की इकोनॉमी से, कितना उनके बीच में डिफरेंस है। तो एक न्यूमेरिकल वैल्यू होना चाहिए, सिर्फ ये क्वालिटेटिवली काम नहीं चलेगा, क्वांटिटेटिवली कोई वैल्यू आनी चाहिए जो बताए कि हाँ इंडिया की इकोनॉमी इतनी बड़ी है। तो उसी के लिए क्या करा गया है, कई सारे अलग-अलग फैक्टर्स बनाए गए हैं, जैसे जीडीपी बनाया गया है, जीएनपी बनाया गया है, जीडीपी से रिलेटेड एनडीपी है, जीएनपी से रिलेटेड एनएनपी है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे जीडीपी और जीएनपी की। तो जीडीपी का बिल्कुल क्लियर मामला है, जो भी production within the territory of India होगा, जो भी production within the territory of India होगा वो किसमें काउंट होगा? वो काउंट होगा जीडीपी में। डजेंट मैटर कोई भी प्रोड्यूस करे। फॉर एग्जाम्पल अगर बाहर का कोई पर्सन है, मान लीजिए कल आपका जैक मा चाइना से आके इंडिया में फैक्ट्री लगाए, तो क्या उसे हम जीडीपी में काउंट करेंगे? बिल्कुल काउंट करेंगे, क्योंकि ये प्रोडक्शन कहाँ हो रहा है? इंडिया की टेरिटरी में हो रहा है। तो इंडिया की टेरिटरी में हो रहा है, डजेंट मैटर कौन कर रहा है, तो वो किसमें काउंट होगा? जीडीपी। जीडीपी में सबसे इंपॉर्टेंट इसकी फुल फॉर्म ही है gross domestic product. Domestic word याद रखेंगे, डोमेस्टिक का मतलब है लोकली जो भी प्रोड्यूस हो रहा है, लोकली जो भी प्रोडक्शन हो रहा है वो किसमें काउंट होगा? वो काउंट होगा आपका जीडीपी में। इसी तरह से एक टर्म होता है जीएनपी। जीएनपी का मतलब होता है ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट। यानी कहने का मतलब है नेशनल मतलब एक इंडिया का पर्सन पूरी दुनिया में क्या ताबड़तोड़ तबाही मचाए है, क्या क्या प्रोडक्शन कर रहा है, उसको नापना है। तो जीडीपी में क्या था, इंडिया के अंदर अगर प्रोड्यूस हो रहा है तो जीडीपी में काउंट कर लेंगे। जीएनपी में ऐसा नहीं है। जीएनपी में क्या होता है, कोई इंडियन नेशनल, कोई इंडियन नेशनल पूरी दुनिया में जो भी प्रोडक्शन कर, करेगा वो किसमें काउंट होगा? वो काउंट होगा जीएनपी में। कल अंबानी जी श्रीलंका में फैक्ट्री लगा दें तो वो जीएनपी में काउंट होगा। एक इंडियन नेशनल, ठीक है, अगर कोई इंडियन नेशनल जो भी प्रोडक्शन करे विद इन the world तो वो किसमें काउंट होगा? जीएनपी में। कल रतन टाटा की यूएसए में फैक्ट्री लग जाए तो वो जीडीपी में काउंट नहीं होगी क्योंकि वो इंडिया में नहीं है, बट हाँ वो जीएनपी में ज़रूर काउंट होगी। क्यों? क्योंकि एक इंडियन नेशनल है वो फैक्ट्री लगाई है। तो जीएनपी क्या बताता है कि इंडियन नेशनल या इंडिया का एक पर्सन क्या प्रोडक्शन कर रहा है, और जीडीपी बता रहा है कि कंट्री में कितना प्रोडक्शन हो रहा है। तो दो अलग-अलग टर्म्स हैं, एक है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, एक है ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट। अब इन्हीं से रिलेटेड दो टर्म्स होती हैं, एनडीपी और एनएनपी। इससे पहले डेप्रिसिएशन समझ लेते हैं। डेप्रिसिएशन क्या होता है? डेप्रिसिएशन का मतलब होता है loss in the value of asset.
जो भी आपका एसेट में आपके लॉस हो रहा है वो क्या होता है? डेप्रिसिएशन। जैसे आपने इस साल कोई बाइक खरीदी, इस साल आपने एक बाइक खरीदी, कॉस्ट आपको पड़ी बाइक की एट्टी थाउजेंड रुपीज़, बट अगर आप वन ईयर बाद इसे बेचने जाएंगे तो क्या कोई आपसे सेम गाड़ी एट्टी में ख़रीदेगा या नाइन्टी दे देगा? तो वो प्राइस आपका नाइन्टी भी नहीं होगा, घट जाएगा। एट्टी था, एक साल बाद इसका प्राइस एट्टी नहीं रहेगा, कुछ रह जाएगा सिक्सटी थाउजेंड रुपी या जो भी हो, डिपेंडिंग ऑन आपने गाड़ी कैसे मेंटेन करी, फिफ्टी सेवेंटी, बट जो भी होगा आपका प्राइस घट जाएगा। मान लेते हैं आपने गाड़ी खरीदी एट्टी थाउजेंड की, एक साल बाद आप उसे बेच रहे हैं, अब आपको मार्केट में उसे रेट मिल रहा है सिक्सटी थाउजेंड, तो यहाँ पर इस गाड़ी की मार्केट वैल्यू कितनी कम हो गई, एट्टी से सिक्सटी गिर गई, तो कितनी कम हो गई, ट्वेंटी थाउजेंड रुपी कम हो गई। ये जो ट्वेंटी थाउजेंड रुपी कम हो गई इसी को हम क्या कहते हैं, डेप्रिसिएशन। तो जो कोई भी एसेट में डेप्रिसिएशन का लॉस होता है वो क्या कहलाता है, लॉ सॉरी <clears throat> किसी भी एसेट में जो लॉस होता है उसकी वैल्यू में वो क्या कहलाता है, डेप्रिसिएशन। अब मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि एक टर्म है एनडीपी नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट, एक टर्म है एनएनपी नेट नेशनल प्रोडक्ट। पहली बात तो इनकी फुल फॉर्म याद रखेंगे। अब इनका फॉर्मूला कुछ ऐसे बनता है कि अगर कोई आपसे पूछे एनडीपी यानी नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट, तो ये कितना होता है, ये होता है जीडीपी माइनस डेप्रिसिएशन। इसी तरह से एक होता है एनएनपी, एनएनपी होता है GNP gross national product minus depreciation. तो ये दो फॉर्मूले थोड़ा याद रखेंगे कि ग्रॉस में से अगर डेप्रिसिएशन घटा दें तो हमें नेट वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है। एन क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, नेट रिप्रेजेंट कर रहा है, डी तो वही डोमेस्टिक प्रोडक्ट, एन वही नेशनल प्रोडक्ट, यानी जीडीपी में से डेप्रिसिएशन घटा देंगे एनडीपी और जीएनपी में से डेप्रिसिएशन घटा देंगे एनएनपी। तो ये तो आपके सारे डेफिनेशंस थी। जैसे जीडीपी क्या हो गया, final value of goods and services produce within the boundaries of a country. जो भी प्रोडक्शन आपकी कंट्री की बाउंड्री के अंदर हो रहा है उस उन गुड्स का फाइनल वैल्यू क्या है उसको जीडीपी कह देंगे। और जीडीपी में से अगर डेप्रिसिएशन घटा दें यानी value loss of an asset, तो वो क्या बन जाएगा, एनडीपी। और जीएनपी क्या होता है, total value of final goods and services produce in a given period by the nationals of a country. तो अपने केस में हम इंडियन नेशनल्स की बात करेंगे। <coughs> सॉरी, एनएनपी क्या होता है, अगर हम जीएनपी से डेप्रिसिएशन सब्ट्रैक्ट करते हैं तो वो क्या बन जाएगा, एनएनपी बन जाएगा।
अगर फैक्टर कॉस्ट पे निकालें एनएनपी तो वो कहलाती है नेशनल इनकम। तो एक हमने डेप्रिसिएशन वाला टर्म डिस्कस कर लिया, अब एक टर्म है हमारा फैक्टर कॉस्ट, उसकी हम बात कर लेते हैं कि फैक्टर कॉस्ट क्या होता है। <clears throat> जैसे मान लीजिए टाटा है, टाटा वाले क्या कर रहे हैं, <coughs> सॉरी, एक कार मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, तो कार की कॉस्ट वन लाख, ठीक है, कार की कॉस्ट कितनी है, वन लाख। या ऐसे समझिए कि कार बनाने के लिए क्या क्या चाहिए, टायर चाहिए, इंजन चाहिए, जो भी मटेरियल चाहिए, सब उन्होंने रेडी किया, उस पर जो भी खर्चा हुआ, प्लस उन्होंने सोच लिया कि मैं इतना इसमें प्रॉफिट कमाऊंगा, तो अपना प्रॉफिट जोड़ के उन्होंने डिसाइड किया कि इस गाड़ी की कॉस्ट मैं मार्केट में वन लाख रुपी रखूँगा। हाइपोथेटिकली मान लेते हैं, या चलो आपको कम लग रहा है तो टेन लाख रखूँगा। <clears throat> यानी टाटा जी ने डिसाइड किया कि मार्केट में ये गाड़ी मैं टेन लाख की बेचूंगा, बट इतना आसान तो नहीं होता है। गवर्नमेंट भी कहती कहती तुम भी कमा रहे हो तो मेरे को भी थोड़ा कमवा के दो, यानी गवर्नमेंट क्या कह रही है, देश की भलाई के लिए टैक्स दो। अब टाटा जी, अब टाटा जो है अपने जेब से तो टैक्स नहीं देंगे, वो कहेंगे ठीक है ये बर्डन मैंने जनता पे डाल दिया, ये टैक्स कौन देगा, जनता देगी। क्यों? क्योंकि जनता के पास बहुत पैसा है, पैसा तभी तो कार खरीद रही है, अब कार खरीद सकती है तो देश को भी कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूट कर सकती है। तो टाटा क्या कहेंगे, टाटा कहेंगे ठीक है टेन लाख तो मेरा प्राइस हो गया, अब आप टैक्स कितना लोगे? गवर्नमेंट ने कहा हम तो टेन परसेंट टैक्स लेंगे, तो टेन लाख का टेन परसेंट कितना हो गया, वन लाख टैक्स। तो वन लाख टैक्स देना पड़ रहा है, तो अल्टीमेटली ये गाड़ी आपको कितने की पड़ेगी, तो ये गाड़ी आपको पड़ेगी टेन लाख का वन परसेंट हो गया, टेन परसेंट हो गया वन लाख, तो ये गाड़ी आपको पड़ेगी इलेवन लाख की। तो गाड़ी एक्चुअल में टेन लाख की है, इसमें टैक्स लगे तब जाके कॉस्ट होगी इलेवन लाख। तो गाड़ी फैक्ट्री में कितने रुपए में तैयार हो गई थी? अगर आप फैक्ट्री से डायरेक्ट जाके खरीदें आप टैक्स से बचने के लिए, तो वो कितने की पड़ेगी, टेन लाख की। बट उसे जब मार्केट में उतारा जाएगा, आप टैक्स देंगे वन लाख का, तो वो कितने की पड़ेगी, इलेवन लाख। तो कुछ नहीं है, यही होता है आपका फैक्टर कॉस्ट, जो फैक्ट्री में आपको गाड़ी तैयार होके मिले जिस कॉस्ट पे, और मार्केट में आप उसे जितने में ख़रीद रहे हैं वो कहलाता है मार्केट कॉस्ट। तो दो चीज़ें होती हैं, एक फैक्टर कॉस्ट होता है, एक मार्केट कॉस्ट होता है। तो जिस कॉस्ट में आप गाड़ी खरीद रहे हैं वो फैक्टर कॉस्ट है, <coughs> सॉरी, जिस कॉस्ट में आप गाड़ी खरीद रहे हैं वो मार्केट कॉस्ट है, और जिस कॉस्ट में गाड़ी प्रिपेयर हुई है वो होती है फैक्टर कॉस्ट।
तो यही नेट नेशनल प्रोडक्ट अगर हम फैक्टर कॉस्ट पे निकालें तो वो क्या कहलाता है, नेशनल इनकम कहलाता है। यानी अगर जो हमारे इंडिया के नेशनल्स जो भी प्रोडक्शन कर रहे हैं, यानी हमारे इंडिया के नेशनल्स मान लीजिए, अ, दस उन्होंने गाड़ियाँ बनाई, दस, अ, नैनो लगा, नैनो कार्स बनाई, तो टेन लाख की दस नैनो कार्स बनाई, तो उन्होंने कितनी कमाई करी, वन करोड़ की कमाई करी, ठीक है, वन करोड़ उनकी इकोनॉमी पहुंची। बट अगर इसमें कुछ टैक्सेस भी तो उन्हें देने पड़े होंगे ना, अगर आप वो टैक्सेस ऐड कर दोगे तो क्या हो जाएगा, नेट नेशनल प्रोडक्ट आ जाएगा मार्केट कॉस्ट पे। बट अगर आप इसमें टैक्सेस ऐड नहीं कर रहे हैं तो ये क्या हो गया, net national product at factor cost. तो यही net national product at factor cost क्या कहलाता है, नेशनल इनकम। यानी नेशन, नेशनल इनकम कितनी है वो कैसे पता चलेगा, this is N N P at factor cost. चलिए, इसमें एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा, आपके लिए जो सबसे इम्पॉर्टेंट है वो है जीडीपी। फिर ये याद रखिएगा NNP at factor cost is national income. ये थोड़ा सा टिपिकल पोर्शन है, इसको थोड़ा सा आराम से समझेंगे और कोई भी डाउट होगा तो एक बार फिर से मेरे से कंसल्ट करेंगे और बताएंगे क्या नहीं समझ में आया तो हम उसको फिर दोबारा से फिर समझने की कोशिश करेंगे। बट आपको थोड़ा सा एफर्ट देना है। मेन चीज़ क्या है, अगर आप समझ लेते हैं, बेसिक आइडिया ले लेते हैं जीडीपी एनडीपी का, उतना ही रिक्वायरमेंट है, बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं है। और इसके प्रॉपर नोट्स बनाते रहें और जब भी पढ़ें तो कॉपी पेन हाथ में लेके पढ़ें, ऐसा नहीं कि आप बिल्कुल आराम से रिलैक्स मूड में होके पढ़ रहे हो। तो जैसे आप क्लास में आते हैं उसी तरह से पढ़ाई करिए, तब ये लेक्चर्स का फ़ायदा होगा, वरना आपको भले ही एक बार समझ में भी आ जाएगा बट वो इतना इफेक्टिव नहीं रह पाएगा अगर आप प्रॉपर नोट्स वगैरह नहीं बना रहे। और नोट्स मैंने हमेशा से कहा है शॉर्ट नोट्स बनाने, ऐसे नोट्स बनाने जो सिर्फ आप समझ पाएँ, दूसरा नहीं समझ पाए। बिल्कुल, अ, अपने काम की बातें लिखनी है, ठीक है, आलतू फालतू कोई एक्स्ट्रा नॉलेज नहीं लिखनी। जैसे ये तो पूरे स्टेटमेंट्स हैं पूरे पूरे, आपको ऐसे पूरे स्टेटमेंट नहीं लिखने, आपको इसको शॉर्ट शॉर्ट करके लिखना है, ठीक है, क्योंकि ये अगर आप शॉर्ट नोट्स बनाएंगे तो कोई भी सब्जेक्ट हो ये आपको एग्ज़ाम से पहले बहुत हेल्प करेगा। क्योंकि एग्ज़ाम से पहले जब आप पढ़ने के रिवाइ-, रिवीजन के बारे में सोचेंगे और बड़ा सा मोटा सा कॉपी देखेंगे अपना नोट्स का तो परेशान हो जाएंगे, परेशान हो जाएंगे तो उस टाइम क्या काम आएगा, उस टाइम आपके ये शॉर्ट नोट्स ही काम आएंगे। तो बहुत ज़रूरी है शॉर्ट नोट्स आप अच्छे से बनाएं। तो, अ, आज इतना ही रखेंगे। नेक्स्ट क्लास में हम लोग इंडियन टैक्स स्ट्रक्चर के बारे में बात करेंगे और इसके आगे की कहानी कंटिन्यू रखेंगे। ये थोड़ा सा समझने वाला पोर्शन है जीडीपी एनडीपी, इसको थोड़ा सा ध्यान दीजिए, आराम से समझिए, कोई इशू हो तो कोई डाउट हो एक बार फिर से पूछिए, लेकिन समझने की कोशिश ज़रूर कीजिए, क्योंकि Being a citizen of India इतनी अवेयरनेस हमारे पास होनी चाहिए कि हम जीडीपी समझ पाएँ कि जीडीपी एक्चुअल में होती क्या है। क्योंकि इंटरव्यू वगैरह में जाएँगे तो इसी तरह से बेसिक से सवाल पूछ लेंगे, वो ये नहीं पूछेगा इंडिया की जीडीपी कितनी है, वो सिंपल ये पूछेगा जीडीपी से आप समझते क्या हैं, ठीक है। और जीडीपी एक वैल्यू होती है, जीडीपी क्या होती है, एक वैल्यू होती है। यानी कि मान लीजिए कंट्री में प्रोडक्शन कितना हो रहा है, मान लीजिए कंट्री में दो ही फैक्ट्री हैं, एक पेंसिल की फैक्ट्री है, एक, या सॉरी पेंसिल हटाओ, ये एक कार की फैक्ट्री है, ठीक, और एक बाइक की फैक्ट्री है। और इंडिया में आ, कार मान लीजिए टेन लाख वाली कार प्रोड्यूस हो रही है, टेन लाख वाली दस गाड़ियाँ प्रोड्यूस हो रही हैं, तो कितना हो गया वन करोड़, ये मार्केट कॉस्ट की हम बात कर रहे हैं। और बाइक मान लेते हैं एट्टी थाउजेंड की फाइव गाड़ियाँ प्रोड्यूस हो रही हैं, तो ये कितना हो गया फोर लाख, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका वन करोड़ और ये हो गया फोर लाख। तो जो ये फाइनल वैल्यू है ना इनकी, कार और बाइक की दो की फैक्ट्री लगी इंडिया में, और कार कितनी प्रोड्यूस हो रही है वन करोड़ की, बाइक कितनी प्रोड्यूस हो रही है फोर लाख की। तो अगर जो फाइनल गुड वैल्यू है ना इन प्रोडक्शन की, तो वो कितनी होगी वन करोड़ फोर लाख। तो यही हमारी जीडीपी है। तो ये हमारी जीडीपी है। जीडीपी कैसे निकालते हैं, हर एक साल की जीडीपी होती है। जैसे कि अगर हम बात करें, आ, हमारा फाइनेंशियल ईयर शुरू होता है फर्स्ट अप्रैल, फर्स्ट अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च तक चलता है। तो अभी करंट हमारा जो फाइनेंशियल ईयर है वो स्टार्ट हुआ है one April twenty twenty one से। अब ये कब तक चलेगा, ये चलेगा thirty first March twenty twenty two. तो इस बीच में जो भी आपका प्रोडक्शन होगा वो किस में काउंट हो जाएगा, इस साल की जीडीपी में। इस साल की जीडीपी में काउंट कर लेंगे। फिर हम क्या करते हैं, इसको कंपेयर करते हैं। कंपेयर किससे करते हैं, कंपेयर करते हैं जो 2011 में प्रोड्यूस हुआ था। यानी कि हम क्या देखते हैं, हम देखते हैं कि during the financial year of first April 2011 to thirty first March 2012, इस फाइनेंशियल ईयर में जो भी आपका प्रोडक्शन हुआ था, ठीक है, इस फाइनेंशियल ईयर की कुछ जीडीपी आई थी, तो इसके रेस्पेक्ट में आज हमारी जो करंट जीडीपी है वो कितना आगे बढ़ गई, ठीक है। तो मान लेते हैं इस साल जीडीपी थी हंड्रेड, मान लेते हैं इस साल जीडीपी थी हंड्रेड रुपी और आज हमारी करंट जीडीपी हो गई है वन हंड्रेड टेन रुपी, ठीक है। तो हमारी जीडीपी कितना चेंज हो गई, तो चेंज कह सकते हैं या फिर देख सकते हैं ग्रोथ इन जीडीपी, जीडीपी बढ़ी है तो हमारी जीडीपी कितना ग्रो हो गई। इसको कैसे कैलकुलेट करेंगे, कैलकुलेट करेंगे final value 110 minus initial value upon initial value, ये मैथमेटिकल पार्ट है, इंटू हंड्रेड अगर हम परसेंटेज में निकालना चाहते हैं, तो ये कितना हो जाएगा, hundred and ten minus hundred, ten upon hundred into hundred, यानी ये आ जाएगा टेन परसेंट। तो हमारी जीडीपी कितना ग्रो हो गई, टेन परसेंट। और यही परसेंटेज हमें दिखाया जाता है। तो ये परसेंटेज के लिए बेस ईयर क्या है आपका, ये है हमारा बेस ईयर। ये क्या है हमारा, ये है हमारा बेस ईयर कि इस ईयर के कंपैरिजन में हम जीडीपी निकालते हैं, क्योंकि जीडीपी एक नंबर होता है, लैक्स क्रोर्स, जैसे प्रधानमंत्री कहते रहते हैं ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी बनाएंगे, तो ट्रिलियन डॉलर क्या है, वो एक नंबर है, तो उतनी बड़ी वो हमारी जीडीपी बनाना चाहते हैं। बट अगर हम अपनी जीडीपी को कंपेयर करें 2011 वाली जीडीपी से 2011 वाली जीडीपी से, तो उसमें कितना ग्रोथ हुआ वो परसेंटेज जीडीपी का हम देखते हैं और उसी से आइडिया लगाते हैं कि हमारी कंट्री की ग्रोथ कितनी हो रही है। कभी 8% है, कभी 7% है, तो इसका मतलब 2011 के कंपैरिजन में हम कैसा ग्रो कर रहे हैं हमें ये पता चलता है। तो एक चीज़ याद रखेंगे, हमारा बेस ईयर क्या है, 2011 से लेकर 2012 के बीच का है, ठीक है। तो ये कुछ जीडीपी से रिलेटेड पोर्शन था। अब टैक्स की बातें हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे, तब तक के लिए आप इसको नोट्स बनाइए, आराम से रिवाइज़ करिए। पॉलिटी आपका कंप्लीट हो चुका है, क्विजेज में भेज चुका हूँ, तो उसको प्रैक्टिस करिए, ठीक है। क्विजेज लगाइए और पॉलिटी वाला पोर्शन रिवाइज़ करिए। और रिवाइज़ ऐसा नहीं आपने एक बार पढ़ के छोड़ दिया, पढ़ना है, उस कॉपी को बंद करना है, फिर चीज़ों को रिकॉल करना है, याद करने की कोशिश करना है कि यहाँ क्या लिखा था, यहाँ क्या लिखा था। एग्ज़ाम से पहले वो सारे पॉइंट्स आपके जो पीडीएफ में है वो आपके टिप पर आ जाने चाहिए, तभी आपका एग्ज़ाम क्लियर होगा। क्योंकि एग्ज़ाम में पीडीएफ ले जाना आपको अलाउड नहीं होगा, वहाँ सवाल आपको तभी बनेंगे जब आपको चीज़ें याद होंगी। तो याद चीज़ें तभी होंगी जब आप उनको रिकॉल करने की आदत डालेंगे, क्योंकि एग्ज़ाम में प्रेशर बहुत होगा और उस प्रेशर में चीज़ों को रिकॉल करना, याद कर पाना और मुश्किल हो जाता है। तो वो तभी आपके लिए पॉसिबल होगा जब वो आदत आप अभी से डालेंगे। और अभी भी आप, आप आज, आज से भी ये आदत शुरू कर देते हैं तो आपके पास बहुत टाइम है, आप आराम से उसको कर सकते हैं। और दूसरा चीज़, आप करेंट अफेयर्स पे कमांड बनाइए, न्यूज़पेपर ज़रूर पढ़िए, ठीक है। ये नहीं सोचना है कि मेरा पुराना छूट गया तो पुराना छूट गया, उसके लिए आप करेंट अफेयर्स की मैगजीन्स ले लीजिए, ग्रुप पे रेगुलर अपडेट हो रही हैं, जैसे सितंबर अक्टूबर का कर चुका हूँ मैं, उसको पढ़िए और पोर्शन वाइज पढ़िए। ये नहीं एकदम से एक ही दिन में पूरा करंट अफेयर्स निपटाना है, थोड़ा थोड़ा पोर्शन आप डिवाइड कर लीजिए, उसे रेगुलर बेसिस पे करिए। देखिए ये हमेशा याद रखिएगा, कंपटीशन के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप भले ही कम पढ़ें लेकिन रेगुलर पढ़ें, कंसिस्टेंसी रहेगी तभी काम बनेगा। क्यों? Consistency, consistency is the key. Consistency बनाए रखना है, पढ़ाई नहीं छोड़ना है। ऐसा नहीं छोड़ना है कि क्लासेस नहीं चल रही हैं तो हम घूम आते हैं, ये कर लेते हैं, वो कर लेते हैं, तो वो सब आप ही का नुकसान है। क्योंकि आप भले ही घुमाएं लेकिन आपके जो कॉम्पिटिटर्स हैं वो स्टिल पढ़ाई कर रहे हैं और बहुत तगड़े से पढ़ाई कर रहे हैं। तो बहुत ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो बहुत सिंसियरली इसको तैयारी कर रहे हैं, तो उनके सिलेक्शन के चांसेस अच्छे हैं। तो अगर सबको सिलेक्शन के चांसेस अच्छे करने हैं तो कंसिस्टेंटली पढ़ाई करनी ही पड़ेगी, ठीक है। तो पढ़ाई करिए और करेंट अफेयर्स पढ़िए, न्यूज़पेपर पढ़िए, ताकि आपका एक जो अवेयरनेस वाला पोर्शन है वो पक्का हो जाए। क्योंकि जीएस इतना वास्ट है, एक, अ, पीडीएफ में या एक किताब में सारी चीज़ें नहीं लिखी जा सकती, और अगर कोई आपको लिख कर दे रहा है तो वो आपको बेवकूफ़ बना रहा है, क्योंकि वो कंटेंट इतना हैवी हो जाएगा कि आप एब्जॉर्ब नहीं कर पाएंगे। तो उससे बेस्ट है आप वो चीज़ें पढ़िए जो ज़्यादा जनरल होती हैं, जो जनरली, अ, इंपॉर्टेंट है या फिर जो न्यूज़ में रहती हैं। तो न्यूज़ में रहने वाली चीज़ों पे फोकस करना है और वो आप तभी कर पाएंगे जब आप न्यूज़पेपर पढ़ेंगे। जो भी न्यूज़पेपर मिल रहा है, अरुणाचल टाइम्स मिल रहा है, आप अरुणाचल टाइम्स मिलिए, द हिंदू मिल रहा है द हिंदू पढ़िए, अ, the Indian express मिल रहा है the Indian express पढ़िए। ये तीन हैं अच्छे न्यूज़पेपर हैं, आप इनको, अ, स्टार्ट कर सकते हैं। और न्यूज़पेपर का कमांड मैं बार-बार कह रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर न्यूज़पेपर के पे आपकी कमांड है तो ये समझ लीजिए, अ, जनरल अवेयरनेस में आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं होने वाली है। आज से ही शुरू कर दी, अभी तक नहीं करा है, बट उसको करिए ज़रूर। तो चलिए आज लेक्चर में इतना ही रखते हैं। Thank you.